स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SCF ECOSYSTEM की एक और अनदर वीडियो में। तो आप सभी को पता है कि SCF वॉलेट का आज अपडेट आया है, तो आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि अपडेट आने पर क्या-क्या चेंजेस किए गए, क्या हमारा विड्रॉल लग पाएगा या नहीं लग पाएगा, सारी डिटेल इस वीडियो में डिस्कस की जाएगी। तो अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो वीडियो कर दी लाइक एंड चैनल कर दी सब्सक्राइब एंड वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना कीजिए। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं SCF वॉलेट का जो नया अपडेट आया है, तो उस अपडेट में क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। तो अगर अभी तक आपने अपना SCF वॉलेट अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आप अपने SCF वॉलेट को अपडेट कीजिए। एंड आइए चलते हैं क्या-क्या अपडेट्स किए गए हैं। तो अभी हम SCF पर क्लिक करने के बाद चेकआउट कर पा रहे हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे मैराथन फंड ऑप्शन है, क्विक एक्सचेंज ऑप्शन है, ऐड लिक्विडिटी ऑप्शन है, एफटीसी एक्सचेंज एक नया ऑप्शन ऐड ऑन किया गया है। तो आइए सारे ऑप्शन को स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं कि किसी ऑप्शन के थ्रू अभी हमारा विड्रॉल लग सकता है नहीं लग सकता है। तो सबसे पहले हम चलते हैं मैराथन फंड। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे लेफ्ट साइड से पहला ऑप्शन एक है मैराथन फंड। इस ऑप्शन पर क्लिक करके देखते हैं। तो अगर हम मैराथन फंड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर चेक कर पा रहे होंगे आप, अगर आपके पास U S D T B twenty है, U S D T E R C twenty है and U S D T T R C twenty है, तो आप अपने जेब से और 500 यू एस डी टी लगाकर SCF मैराथन फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आपके पास अगर SCF माइनिंग के थ्रू आ रहा है या एफ यू एस डी पहले का है तो आप उसे F E S C F marathon fund में इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाओगे। एंड इस ऑप्शन के थ्रू आप SCF मैराथन फंड में SCF मेन के थ्रू या फिर एफ यू एस डी के थ्रू इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाओगे। आपको अपनी जेब से और 500 U S D T investment करना है, फिर आप SCF मैराथन फंड में पार्टिसिपेट कीजिए। पार्टिसिपेट करके इनका एक नया टोकन जैसे एफ यू एस डी यानी कि इनका एक स्टेबल करेंसी आया था एंड SCF एक इनका दस हज़ार डॉलर वाला कॉइन था एंड इनकी ब्लॉकचेन का नेटिव कॉइन यानी कि मेन कॉइन, उसी तरीके से आप इनका अब ये एफ एस बी कॉइन को बाई कीजिए, इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए, अपने पास से और पाँच सौ डॉलर लगाइए। तो कुल मिलाकर के इस ऑप्शन में ये अपडेट है अभी तक। एंड अभी हम चलते हैं दूसरा ऑप्शन क्विक एक्सचेंज। ये आप देख पा रहे हो क्विक एक्सचेंज पर क्लिक करते हैं। क्विक एक्सचेंज पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे होंगे अगर आपके पास SCF मेन है या फिर F U S D fin है तो उसको आप F U S D main में स्वैप कर सकते हो या फिर SCF मेन को एफ यू एस डी में, एफ यू एस डी को SCF मेन में, यहाँ से यही कर सकते हो। बाकी का विड्रॉल का कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है यहाँ पर भी। एंड अभी हम बात करते हैं थर्ड ऑप्शन ऐड लिक्विडिटी की। तो ऐड लिक्विडिटी पर क्लिक करने के बाद हम चेक कर पा रहे हैं, अभी आप पहले देख पा रहे होगे केवल एक ही चेन में हम लिक्विडिटी ऐड कर पा रहे थे, जैसे SCF मेन चेन, अभी BSC चेन को दोबारा से ऐड ऑन कर दिया गया। अब अगर आपके पास और पैसा है तो आप लिक्विडिटी ऐड करके अपने पैसे को यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। BSC चेन के भी थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हो and SCF main chain के थ्रू भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो अगर आपको लिक्विडिटी में इन्वेस्टमेंट करना है तो लिक्विडिटी में ऐड करके इस तरीके से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। हाँ, FUSD या SCF मेन के थ्रू यहाँ पर लिक्विडिटी में ऐड करके आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एंड अभी हम बात करते हैं लास्ट वाला third option S C F T C exchange. अगर आपके पास FUSD है तो सबसे पहले आप उसको SCF मेन में स्वैप कीजिए। SCF मेन में स्वैप करने के बाद उसको FTC BEP twenty में स्वैप कीजिए SCF मेन को। उसके बाद आप S F T C BEP twenty को सेल आउट करके विड्रॉल ले सकते हैं। तो अगर आप इस प्रोसेस के थ्रू विड्रॉल लेते हो तो आप देख पा रहे होगे BSC चेन मार्केट यहाँ पर डिटेल दे रखी है। अगर आप इस ऑप्शन के थ्रू विड्रॉल लोगे तो आपके एक SCF का प्राइस चार USDT लगने वाला है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, अगर आप इस प्रोसेस के थ्रू विड्रॉल लेना चाहते हो तो आपके एक SCF का प्राइस चार USDT current market rate के अकॉर्डिंग मिलने वाला है। तो इस प्रोसेस के थ्रू अगर विड्रॉल लेते हो तो ऑलमोस्ट आपका जो भी कैपिटल या प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट जीरो के करीब समझो, क्योंकि हमने इन्वेस्टमेंट किया था साठ या सत्तर डॉलर का एक SCF मेन था तब इन्वेस्टमेंट किया था। एंड अभी विड्रॉल देने की बारी आई तो FTC BEP twenty में विड्रॉल देने की बात की जा रही है। एंड जब इन्वेस्टमेंट करवाया जा रहा था तो इस तरह से आप यहाँ पर अगर आपके पास FUSD है या फिर SCF है विड्रॉल ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन आपके एक SCF का प्राइस चार USDT मिलने वाला है। तो जब हमसे इन्वेस्टमेंट की बारी थी तब SCF main FUSD के थ्रू इन्वेस्टमेंट करवाया था एंड अभी जब विड्रॉल लेने की बारी आई है तो आपको FTC BEP twenty के थ्रू विड्रॉल देने की बारी की जा रही है। तो इस तरीके से अगर तो इस तरीके से अगर आप अपने जो भी आपके पास माइनिंग आ रही है या आपके पास ऑलरेडी पहले का FUSD है तो उसका विड्रॉल लेते हो तो ऑलमोस्ट आपका जीरो के बराबर हो जाएगा। तो अभी क्या कर सकते हो, अभी आप वेट कर सकते हो, क्योंकि अभी आप वेट कर सकते हो क्योंकि हो सकता है एफ एस फिनस्वैप पर एक नया ऑप्शन ऐड ऑन किया जाए आने वाले कुछ टाइम में, तब कुछ उम्मीद हो विड्रॉल लेने की। बाकी का अभी इसके थ्रू आप विड्रॉल करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है। अभी अगर आपके पास माइनिंग आ रही है और उसका आप विड्रॉल लेना चाहते हो तो आप FTC BEP twenty के थ्रू विड्रॉल ले सकते हो। एंड इस प्रोसेस के थ्रू अगर आप विड्रॉल लेते हो तो आपके एक SCF की वैल्यू चार डॉलर लगने वाली, तो इस वजह से आपके माइनिंग की बहुत कम वैल्यू लगने वाली है। तो अभी आप क्या कर सकते हो, अभी आप वेट कर सकते हो जब तक फिनस्वैप पर एफ एस पी में स्वैपिंग करने वाला ऑप्शन नहीं आ जाता, तब तक आप F T C B twenty में मेरे हिसाब से विड्रॉल ना लें। F T C B twenty के थ्रू विड्रॉल का ऑप्शन SCF मैनेजमेंट द्वारा जानबूझकर ही ओपन किया गया है, क्योंकि आप सभी लोग इस तरह से विड्रॉल ले लोगे, आने वाले दिनों में अगर कोई भी लीगल इशू क्रिएट होता है तो SCF मैनेजमेंट कह सकता है, क्योंकि हमने तो किसी का विड्रॉल स्टॉप किया ही नहीं है, सभी लोगों ने ऑलरेडी विड्रॉल ले लिया है। अभी आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा कि आपको F T C B twenty में स्वैप करके विड्रॉल लेना ही है, तो आपके पास अभी ऑप्शन बचे हैं, तो आप वेट कीजिए। वेट करने के बाद अगर कोई और ऑप्शन नहीं आता तब F T C B twenty में स्वैप करने के बाद विड्रॉल करने का ऑप्शन सोचिए। तो आपको क्या लगता है आने वाले दिनों में SCF वॉलेट में विड्रॉल करने वाले ऑप्शन और भी एड ऑन किए जाएंगे? तो आपकी जो भी राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।